हेलो एवरीवन, इस वीडियो में करने वाले integration का ये नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है two x square minus five x minus one over x cube minus two x square minus x plus two. इसका, इसको करने के लिए देखो सबसे पहले हम चेक करते हैं क्या डिनोमिनेटर के फैक्टर किया जा सकते हैं। यहाँ पे ध्यान से देखो, डिनोमिनेटर के फैक्टर करते हैं। इन दो टर्म्स का मैं एक ग्रुप बनाता हूँ और इन दोनों का एक ग्रुप बनाता हूँ, तो मुझे दिख रहा है कि फैक्टर हो जाएंगे, तो हो जाएंगे तो कर, कर लेते हैं। ये आ जाएगा two x square minus five x minus one over, यहाँ पे पहले वाले फैक्टर से, पहले वाले ग्रुप से एक्स स्क्वायर कॉमन, तो यहाँ पे एक्स माइनस टू बचेगा। दूसरे वाले से क्या कॉमन लें कि एक्स माइनस टू ही बचे, तो यहाँ से नेगेटिव वन लेना पड़ेगा, ठीक है, तभी एक्स माइनस टू बचेगा डी एक्स। अब देखो एक्स माइनस टू, तो इसके फैक्टर लिख लेंगे हम two x square minus five x minus one, आसान हो गया काफ़ी, x square minus one x minus two d x. X square minus one, ये तो a square minus b square बन रहा है, तो ये a square minus b square, a plus b, a minus b, तो ये आ जाएगा x plus one, x minus one, x minus two d x. अब देखो सारे टर्म्स नीचे मल्टीप्लाई में, तो पार्शियल फ्रैक्शन लगाना पड़ेगा। पार्शियल फ्रैक्शन सभी को आता होगा, ठीक है। तो पार्शियल फ्रैक्शन दिखाता हूँ मैं साइड में थोड़ा, ठीक है, थोड़ा यहाँ से करना शुरू करते हैं, काफ़ी बड़ा होगा क्योंकि तीन टर्म है। Two x square minus five x minus one, इस वीडियो में पार्शियल फ्रैक्शन भी सीख जाओगे अगर नहीं आता तो। X plus one, x minus one और एक्स माइनस टू। इसके बाद लिखते हैं इनको a upon b upon c upon, क्योंकि किसी पे एक्सपोनेंट नहीं है, सब लीनियर है, तो लिख देंगे ए अपॉन, ये ए बी सी वो वैल्यूज है जिन्हें हमें फाइंड करना है, बी अपॉन और सी अपॉन, जितने भी फैक्टर हैं सबको अलग अलग कर लो। इसके बाद एलसीएम लेते थे तो एलसीएम लेके बना देंगे common denominator, two x square minus five x minus one over x plus one, x minus one, x minus two.
यहाँ पे जो एलसीएम होगा तीनों टर्म का मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि ठीक है तीनों डिफरेंट टर्म है, x plus one, x minus one, x minus two. देखो ए वाले के साथ x plus वन है तो x minus one और x minus two missing है, उसी की मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो a x minus one और x minus two किसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी। बी वाले के साथ x minus one है, x plus one और x minus two missing है, x plus one x minus two. C वाले के साथ x minus two है तो x plus one x minus one, denominator same है तो इनको कैंसिल कर दो। तो हमारे पास जो चीज़ आ गई इसको लिख लेते हैं, two x square minus five x minus one बराबर a a x minus one x minus two b x plus one x minus two c x plus one x minus one. अब ए बी सी की वैल्यूज निकालनी है एक्स की वैल्यू लगा के। शॉर्टकट में बताया था, जो भी डिनोमिनेटर था, जो भी ओरिजिनल डिनोमिनेटर था उसको जीरो के बराबर पुट कर दो। उसको जैसे जीरो के बराबर तो पुट करोगे और वहाँ से एक्स की वैल्यूज आएंगी केवल डिनोमिनेटर को। तो यहाँ से डिनोमिनेटर की वैल्यू आएंगी कितनी आ जाएंगे, जीरो बराबर पुट करके माइनस वन, वन और टू। यही एक एक करके हम वैल्यू इसमें लगाएंगे, ठीक है। तो लगाओ जल्दी से, when x बराबर माइनस वन, एक्स बराबर माइनस वन लगाओ तो ये टू इंटू माइनस वन का स्क्वायर तो टू ही रहेगा, minus five into minus one तो फाइव हो जाएगा, माइनस वन, माइनस वन लगा रहे हैं तो यहाँ पर आ जाएगा a minus one minus one minus two minus one minus three minus one minus two minus three. अगले वाले में लगाओ, देखो बी वाले में minus one plus one zero हो जाएगा तो पूरा टर्म जीरो। सी के साथ लगाओगे minus one plus one zero, पूरा जीरो हो जाएगा, आगे लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये आ जाएगा पाँच और सात एक छः बचेगा ये, और यहाँ पे भी हो जाएगा सिक्स ए, एक ही जगह तो आ गया वन, ठीक है। इस टाइप से शॉर्टकट में लगाते चलना। When x बराबर वन, अब x बराबर वन लगाओ, ठीक है, दूसरा जो रूट था वो वन था, तो यह आ जाएगा टू, इसी इक्वेशन में लगाना है हमेशा जो ऊपर लिखी हुई है, two into one square two आ जाएगा, minus five minus one ये देखोगे तुम हर बार ए या बी या सी वाला कोई एक टर्म जीरो हो जाया करेगा, तो वन लगाओ तो ये ए वाला जीरो, तो वन माइनस वन ये जीरो हो जाएगा ना ए वाला। बी वाले के साथ लगाओ तो, तो आ जाएगा B one plus one two, one minus two minus one. C वाले के साथ लगाओ तो, तो सी वाला जीरो, एक्स या वन लगा के वन माइनस वन जीरो, तो ये, ये आ जाएगा two two minus three minus two minus six, ठीक है, five minus five minus one minus six होगा ना, two minus six minus four, और ये हो जाएगा माइनस टू बी, यानी बी की जगह आ जाएगा टू, ठीक है, बी के टू आ जाएगा, two minus five minus two minus six minus four, और यहाँ पे लगाया टू और ये हो गया, ठीक है। अगली बार लगाओ व्हेन एक्स बराबर टू, ठीक है, एक्स बराबर माइनस वन लगा लिया, वन लगा लिया, अब टू लगाते हैं तो ये आ जाएगा, देखो टू लगा रहा हूँ, टू इंटू टू स्क्वायर यानी एट हो जाएगा, eight minus ten, five into two minus one, two लगाओगे तो ए वाला जीरो, बी वाला जीरो, सी वाले के साथ देखो टू प्लस वन आ जाएगा थ्री और टू माइनस वन आ जाएगा वन, तो ये आ जाएगा एट माइनस इलेवन यानी minus three, three C, C बराबर आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, इतना आ गया होगा सबको समझ। अब ए बी सी की जो वैल्यू आई है ना, इनको वापस पुट कर दो यहाँ पे, तो यानी ये अब इस चीज़ को इंटीग्रल में लिख लेते हैं, ध्यान से यहाँ पे देखो, थोड़ा इसको मैं ऊपर कर दूं देखने के लिए, ठीक है, दिखना चाहिए। इंटीग्रल ए की जगह आया, ए की जगह वन आया तो one upon x plus one, और बी की जगह आया टू, तो टू की जगह two upon x minus one, और सी की जगह माइनस वन आया तो minus one upon x minus two d x. इसका इंटीग्रल कर दो, इसका integration करना बहुत आसान है, वन अपॉन एक्स की तरह ही होता है, बस इसमें एक्स प्लस वन आ रहा है तो उसमें भी एक्स प्लस वन लिख देंगे, L N x plus one, ये हो जाएगा two L N x minus one, और ये हो जाएगा L N x minus two plus c. ये इसका आंसर है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा, इतना मुश्किल काम नहीं था, बस पार्शियल फ्रैक्शन ही था जो इसमें ट्रिकी था। इसके बावजूद अगर कहीं पे कोई स्टेप समझ नहीं आ रहा तो पूछ सकते हैं, ठीक है, कमेंट सेक्शन में या फिर फेसबुक या इंस्टाग्राम पे मैसेज करके। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। इसी तरह के एडवांस कैलकुलस मैं सिखा रहा हूँ। आई होप आप लोग इसको ये जो हंड्रेड डेज़ का कोर्स है इसको एंजॉय कर रहे होंगे। इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ।